तो दोस्तों अगर आप एक यूटीवर हैं तो आपको पता हुआ कि एपरेल 6 के बात से यूटीव जो है बहुत ही स्ट्रिक्ट होगया है जिसकी वज़े से यूटीव में बहुत सारी नई पॉलिशिस निकाली अपनी कुछ पॉलिशिस में बहुत सारी चेंजेस की तो उसी क आप इस वीडियो को देखते रहे हैं क्योंकि ये वीडियो आपको जरूर से बहुत मदद करने वाली है तो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है द्रेश जुमानी आप देख रहे हैं टेक जासूस चले शुरू करते हैं क्थब्सस को दोस्तों सबसे पहले बात है कि यूट्यूब ने क्या किया है कि अगर आपका एक नया चैनल ये अगर आप कर एक नया चैनल बनाते हैं यूट्यूब पे तो ये आपको 10 थाउजन व्यूज जो है सबसे पहले गेंड करने पढेंगे यूट्यूब पे याना की आपके चैनल पे 10 थाउजन व्यूज होने चाहिए तो उसके बाद ही आपके चैनल पे अड्स आएंगे ये जो सबसे पहला स्टेप और सबसे बड़ा स्टेप यूटीब नहीं था उसके बाद उन्होंने यूजर्स को पावर दे दिया यानि कि आप लोग जो है जो रेगुलर्ली वीडियो बना के अप्लोड करते रहते हैं फालतु के एक ही टॉपिक यानि कि एक ही वीडियो को टाइटल प्लोड करता है तो उसके चैनल को रिपोर्ट कर सकते हैं और चीज हम बात करना वाल है वह यह है कि एडवर्टाइज मेंट गाइडलैंस की बार में बात करना वाल है इस वीडियो में क्योंकि बहुत सरे यूटीबर्स के एड्स नहीं आ रही है उनको वीडियो पर बहुत क अगर आपका वीडियो नहीं बहुत करने पड़ेगा और दूसरी बात आपका कॉंटेंट जो है यह जो एडवर्टाइजर फ्रेंडली कॉंटेंट गाइडलैंस है इसके खिलाप नहीं होने चाहिए आपके कॉंटेंट जो है इस गाइडलाइनस को फोलो करने चाहिए और वो क्या गाइडलाइनस है चलिए मैं आपको बता देता हूए कि करके तो यहां आपके आप नीचे देखेंगे आपके वीडियो के ओपर बिल्कुल भी आड्स नहीं आएंगी तो दूसरा जो है आप देख सकते हैं आपके वाइलेंस इंक्लूडिंग डिस्प्ले ओफ सीरेस इंजियूरी एंड इवेंट्स रिलेटेड टू वाइलेंस एक्स्ट्रीमेश्म यहनि कि जो भी जैसे मार काड ऐसी कुछ वाइलेंस डालते हैं यहाँ पर वाइलेंस से रिलेटेड वीडियो दालते हैं वह वीडियो नहीं होगी है और आपको वीडियो प्रेंड नहीं आएगी वॉयलाइन से मिला मतलत है मार पीट, वार का वीडियो किसी दो देश के बीच में वार दो लोगों के बीच में लड़ाई ऐसे कुछ की वीडियो डालते हैं तो आपको उस वीडियो पर दिल्कुल भी एक्ष नहीं आएगी तो तीसरे कंडेशन देख लेते हैं यहाँ आपे देख सकते हैं इनेप्रोप्रोप्रेट लाइंग्वेज इंक्लूडिंग हैरास्मेंट प्रोपेनिटी एंड वल्गर लाइंग्वेज इनेप्रोप्रोप्रेट लाइंग्वेज जाने की गलत भासा अगर आप यूज करते हैं गाली वाली करते हैं बैड वर्स यूज करते हैं हेरस्मेंट हेरसिंग लैंगवेज भी इस कैटेगरिका एंटर हाती है और कुछ कैस्स में आपके डैम हेल्म एसे वर्स भी जो है अगर आपके वीडियो से में है तो इंक्लूडिंग सेलिंग यूज एंड एब्यूज ओफ सच आइटम्स यानि कि अगर आपका जो वीडियो है उसमें ड्रग्स है या फिर आप इंडायेटली सेल करते हैं उसको यूज करना दिखाते हैं तो फिर आपका वीडियो जो है एड़र्टाइजर फ्रेंडली नहीं र को इंटर्टेइन करें कुछ इस तरह के कॉंटेंट्स जो है आप बनाएए कॉंट्रोवर्शेल और सेंसेटिफ सब्जेक्स एंड इवेंट्स इंक्लूडिन सब्जेक्स रिलेटेड़ वर पॉलिटिकल कंफ्लिक्स नेच्टुरल डिजास्टर ट्रेजिटिस इवेंट ठीक है तो तबाई बत्ती है अभी बीफ में आया था हमारे भारत में एक तुफान आया था हुरूर बोलके ओडिसा आंद्रा में उस तुफान में जो डेमेज हुआ था वो सबकी वीडियो या फिर वार से रिलेटेड वीडियो से फिर पॉलिटिकल कंफ्लिक्स यह सब जो अच्छे से आप भी एक बार पढ़ लीजिए मैं लेंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में दे जूँगा आप इस तरह की वीडियो बिल्कुल भी ना डालिए आप महनत करिए खुद की वीडियो बनाईए आपके अंदर से टैलेंट है उसके उपर वीडियो बनाईए और वो लोग भी उसको देखेंगे तो आप ध्यान करके इस गाइडलेंस का तो बिल्कुल भी तोड़िएगा मत और बहुत निउस चैनल अगर आपका है तो आप यूज कर सकता है यह सब दिखाने के लिए निउस के तोर के लेकिन आपको उसके उपर जो कमेंटरी देनी परती है भी वो सब बोलना ही पड़ेगा आप डारेक्ट वीडियो उठा के डाल दिए तो फीर नहीं होगा आप वीडियो एक आया उसको उठा के डाल देंगे तो बिल्कुल नहीं चलेगा आप खुछ की उसमें जो है कमेंटरी करिए डाले और निउस के जैसे बनाना तो पूरा न तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं कि आपका जो वीडियो मेनेजर है वहां पर चले जाएए वीडियो मेनेजर में जाने के बाग आपका जो वीडियो में एक्स डीजबल हो गई होंगी उस वीडियो के राइट सेट में डॉलर होगा उस डॉलर पर क्लिक करिए फिर आपको वीडियो पर इसे लिये नंग करता हूं दोस्तों कि मैंने आपके बहुत सरे के साथ जुटायो verbess़шे से अपने यूट्यबर Union को ग्रो कर सके और इस तरह की एड़ीज़ प्रेंडली ग एड़लाइंस पी Stitch काम कर पाएं और जो इस सवाल है इसके बारा में तो आप प्री लिए से कमेंट सेचन में लिखके बताएं मुझे मैं आपको उसको रिप्लाइज देने की 100% कोशिच करूँगा और मैं वेता है आपसे के लिए वीडियों में एक नेट भी के साथ अत्ते के लिए जैएंट वंदे मात रहा हूँ